Mrs Khare Lalbagh Girl's Inter College के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करते हैं। आज हम क्लास 11 के लिए Physics सीरीज़ का फोर्थ पार्ट लेकर उपस्थित हुए हैं। कुछ क्वेश्चंस हम डायमेंशंस के करा रहे हैं। हमने डायमेंशन निकालना आपको बताया था और उसी तरह से हम यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन बता रहे हैं डायमेंशन निकालने के लिए। ये है प्रश्न नंबर वन है, वेग बराबर स्क्वायर रूट दाब बटे एक्स, तो एस की विमा ज्ञात कीजिए। अब देखिए जिसकी विमा निकालनी है उसको लेफ्ट साइड में रख लेंगे। पहले तो हम इसका स्क्वायर रूट हटा हटाने के लिए हमने दोनों तरफ स्क्वायर कर लिया, तो ये वेग स्क्वायर बराबर दाब बटे एक्स हो गया। एक्स को लेफ्ट साइड में ले आए, बाकी सबको इधर ले गए। बाकी सब जो है फिजिकल क्वांटिटीज मालूम है। अब ये x की विमाएँ बराबर दाब की विमा अपॉन वेग के स्क्वायर की विमा। दाब की विमा आप निकाल चुके हैं, हमने आपको निकालना बताया था, है बल बटे क्षेत्रफल से निकालना है। M L minus one T minus two आपको याद करना पड़ेगा बच्चों। और वेग की विमा एल टी माइनस वन और इसका स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अब देखिए ऊपर हमने ये उतार दिया, नीचे स्क्वायर करने के बाद ये आ गया है एल की पावर टू टी की पावर माइनस टू। ये ऊपर वाली यूँ उतार लिया, नीचे सब ये एल स्क्वायर ऊपर गया तो माइनस माइनस पावर हो गई। ये माइनस टू थी तो ऊपर जाने पर प्लस टू हो गई। अब देखिए एम एम और कहीं नहीं है, एक बार एम है। यहाँ एल एल देखिए माइनस वन यहाँ और माइनस टू यहाँ, माइनस वन और minus two, T minus two यहाँ और प्लस टू यहाँ, तो टी की पावर हो गया जीरो। तो ये आ गया M L minus three T की पावर जीरो, यही उत्तर हो गया। सर मैं टी की पावर जीरो ना भी लिखें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, टी की पावर किसी की पावर जीरो का मतलब होता है वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भौतिक राशि ए का सूत्र ये है, ए बराबर स्क्वायर रूट दाब बटे घनत्व। तो ए की विमाएँ निकालनी है, तो देखिए स्क्वायर रूट दाब की विमा अपॉन घनत्व की विमा, ठीक है। अब दाब की विमा लिख दी, घनत्व की विमा लिख दी, पावर हाफ हाफ है दोनों में। ये जब पावर ये जब ऊपर जाएगा तो माइनस हाफ हो गया, ठीक है। अब देखिए एम पावर यहाँ से हाफ है, यहाँ से क्या है माइनस हाफ है, तो ये एम की पावर जीरो हो गया। अब एल की पावर देखिए माइनस वन और ये हाफ माइनस हाफ, और ये आपका ये हो गया एल की पावर माइनस इंटू माइनस होगा प्लस थ्री बाई टू, ठीक है, टी की power minus one. Three by two minus one by two क्या हो जाएगा? वन। तो एल की, एम की पावर जीरो, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस वन। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी कण की स्थिति x समय t पर समीकरण x बराबर A T plus B T square के अनुसार निर्भर करती है, जहां x metre में तथा t second में है। A तथा b की विमाएं तथा मात्रक ज्ञात कीजिए, ये मात्रक किन भौतिक राशि को व्यक्त करते हैं। अब देखिए x बराबर A T plus B T square, same dimension वाली चीज ही ऐड और सब्ट्रैक्ट की जाती है, यानी जो x की विमा वही a into T की विमा होगी और वही होगी बी टी स्क्वायर की विमा। तो s की विमा बराबर ए टी की विमा और x की विमा बराबर बी टी स्क्वायर की विमा। x क्या है? स्थिति है, दूरी है, ठीक है। अब देखिए a की विमा निकालने के लिए हमने लिखा s की विमा बराबर a into T की विमा बराबर बी टी स्क्वायर की विमा। अब पहले ये दो इक्वेशन ले लीजिए। हम्म तो ए, ए की विमा बराबर ए टी की विमा अपॉन टी की विमा, ठीक है। तो अब ए टी की विमा बराबर किसके? एक्स की विमा के हैं। ए टी की विमा की जगह एक्स की विमा लिख दिया अपॉन टी की विमा। एक्स क्या है? एक्स की विमा क्या है? एल, एल लिख दिया। और टी क्या है? समय है इस अपॉन टी, तो L T minus one, A की विमा हो गई एल टी माइनस वन। मात्रा क्या है? एम के एस पद्धति में है ये, मीटर में था एक्स तो यहाँ हो गया मीटर और सेकेंड, मीटर सेकेंड की पावर माइनस वन। अब मीटर प्रति सेकंड किस क्या, किस कौन सी राशि हो सकती है? चाल, ठीक है, ये उत्तर आ गया। अब बी की विमा <coughs> बराबर बी टी स्क्वायर की विमा अपॉन टी स्क्वायर टी, ठीक है, अपॉन टी स्क्वायर की विमा। बी टी स्क्वायर की विमा बराबर एक्स की विमा अपॉन टी स्क्वायर की विमा, ठीक है। तो अब एक्स की विमा बराबर एल और टी की विमा बराबर टी स्क्वायर की विमा टी स्क्वायर हो गया, तो एल टी माइनस टू, ये आपकी बी की विमा हो गई। बी का मात्रा क्या होगा? Metre upon second square. L की जगह मीटर, समय की जगह सेकेंड, और भौतिक राशि क्या होगी? त्वरण। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट।